हेलो दोस्तों, upgrade learning skills channel में आप सबका welcome करता हूं। मेरा नाम अभी है। मैं आज आप लोगों के लिए सेकंड वीडियो लेके आया हूं fundamental of computer के ऊपर। तो पूरे computer की पूरी इन्फॉर्मेशन जानेंगे। इससे पहले मैंने अपने पॉइंट बताए थे बेसिक के अंदर क्या क्या होता है, क्या क्या नहीं होता, क्या क्या पॉइंट होते हैं, किस तरीके से सीखना चाहिए। मेरी फर्स्ट वीडियो में मैंने ये सारी इन्फॉर्मेशन दी है। तो आप इससे पहले, इस वीडियो देखने से पहले आप पहले मेरी फर्स्ट वीडियो देख लीजिए, उसके बाद सेकंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करिए। उसके बाद आपको यहाँ पर सारी नोटिफिकेशन मिल जाएगी सब्सक्राइब करने से। चलिए स्टार्ट करते हैं बेसिक का second part, fundamental of computer. ये वाले पॉइंट से fundamental of computer के अंदर मैंने पहले वीडियो में आप लोगों को दिखाए थे। उसके बाद स्टार्ट जो होते, सबसे पहले हम माउस के बारे में जानते हैं। माउस में तीन कीज़ होती हैं, लेफ्ट राइट सेंटर कीज़। जो हमारी राइट कीज़ होती है वो हमारी इंफॉर्मेशन के काम आती है कि अगर कि कहीं पर किसी जगह भी अगर क्लिक करते हैं तो इंफॉर्मेशन निकलता है, मतलब जानकारी निकलती है। कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शन निकलते हैं। जिस ऑप्शन पर काम करना है उसको हम ओके कर देते हैं। तो जो ओके होता है वो होता है हमारे लेफ्ट क्लिक से। तो स्क्रॉल डाउन करेंगे। एक तीसरा जो की होता है वो हमारा आता है scroll down. Page up down करेंगे, जो हमारा काफ़ी लंबा पेज हो जाता है तो उसको अप डाउन करने के काम आता है। अगला जो होता है हमारा कीबोर्ड है। तो कीबोर्ड के अंदर 6 टाइप कीज़ होती हैं, typing keys, numbering keys, navigation keys, function keys, control keys, indicator light. ये 6 टाइप्स में बैठा हुआ है। ये कलर वाइज आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने बता रखा है कि कौन सा कीज़ किसे कहते हैं। अगले पे देखते हैं। कीबोर्ड माउस के बारे में जानने के बाद अगला स्टेप जो आता है वो आता है fundamental of computer. Computer के बारे में जानेंगे, कैसे काम करता है computer, कैसे नहीं करता और किस तरीके से यहाँ पर वर्किंग होती है। The computer is electronic method that processing information and give output according to input. Computer work on the principle of input process output. It is also known as IPO recycle. मतलब यहाँ पर क्या कहना चाह रहा है ये, यहाँ पर ये कहना, ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो प्रोसेस करता है information, that processing information and give output according to input. Computer work, ये इनपुट के अकॉर्डिंग आउटपुट निकालता है।
इंफॉर्मेशन मतलब निकालता है जो इंफॉर्मेशन जानकारी। और ये मेन जो होता है वो होता है IPO। IPO जो होता है, IPO के जो फुल फॉर्म है इनपुट प्रोसेस आउटपुट, इसी तरीके से काम करता है। इनपुट लेता है यूज़र के थ्रू और फिर वो प्रोसेस करता है, फिर वो आउटपुट शो करा देता है जो इंफॉर्मेशन। अगला है पार्ट्स ऑफ computer. computer जो पार्ट्स होते हैं वो दो होते हैं, input hardware parts, software part. अब जो हार्डवेयर पार्ट्स है उसकी डेफिनेशन दे रखी है यहाँ पर, बट आप पढ़ लेना और इसको मैं समझा देता हूँ। हार्डवेयर जो पार्ट्स होते हैं वो पार्ट्स वो होते हैं जो हम टच करके फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, जिसको हम रिपेयर कर सकते हैं, वो सब हार्डवेयर पार्ट्स होते हैं। सॉफ्टवेयर हम आगे सीखेंगे और हार्डवेयर इसको पढ़। हार्डवेयर में मैंने बता दिया आपको, जो टच कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, वो सब हार्डवेयर पार्ट्स हैं। हार्डवेयर पार्ट्स के अंदर कौन कौन से आते हैं वो भी आपको बता दूंगा। हार्डवेयर पार्ट्स के अंदर 4 पार्ट्स आते हैं, input device, processing device, output device, storage device. इन सब के इनपुट डिवाइस में क्या क्या होता है, प्रोसेसिंग डिवाइस में क्या क्या होता है, आउटपुट डिवाइस में क्या क्या होता है और ये वर्क कैसे करते हैं स्टोरेज डिवाइस में। तो इनपुट डिवाइस क्या होते हैं? इनपुट डिवाइस वह डिवाइस होते हैं जो डाटा को इनपुट करें। तो इनपुट मीन्स जैसे कि स्कैनर है, बारकोड है, माइक है, कीबोर्ड है, माउस है, ये सारे इनपुट डिवाइस है, डाटा को अंदर ले जाते हैं। अगला आता है प्रोसेसिंग डिवाइस। प्रोसेसिंग डिवाइस है तो जो प्रोसेसिंग डिवाइस है उसका कहते हैं CPU, central processing unit. वो तीन तरीके से काम करता है। जो ये दिखा रखा है इंटेल का वो प्रोसेसर है। ये तीन तरीके से काम करता है। कैसे क्या कह सकते हैं कि जो दिमाग है वो तीन तरीके से काम करता है, ALU, CU, MU। मैं समझाऊंगा। ALU जो होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, वो जो होता है वो हमारा कैलकुलेशन के काम आता है। ये क्या करता है, कैलकुलेशन करता है ALU। अगला आता है कंट्रोल यूनिट CU। तो ये जो कंट्रोल यूनिट होता है वो हमारा कंट्रोल करके रखता है कि कोई आंसर गलत ना निकल जाए, जो आपको पूछा गया है वही आंसर निकालेगा। अगला है memory unit. Memory unit storage, मतलब इसकी मेमोरी कार्ड, मतलब इसको सेव करते हैं जो file. Output device, output device वह डिवाइस होता है जो डाटा को आउट करें, मतलब कि बाहर की साइड यूज़ हो, जैसे कि प्रिंटर बाहर निकलता है पेज, स्पीकर बाहर निकलता है, मॉनिटर से हमें डिस्प्ले बाहर दिखती है, और ये हेडफोन जो ये भी आवाज़ बाहर निकालते हैं।
अगला आता है स्टोरेज डिवाइस। स्टोरेज डिवाइस में क्या होते हैं, स्टोरेज डिवाइस टू टाइप्स के होते हैं। पहले जो होता है टू टाइप के होते हैं, internal storage device, external storage device. जो इंटरनल स्टोरेज डिवाइस होता है वो अंदर के साथ काम करते हैं, अंदर की साइड काम करते हैं, मतलब पहले से ही इंक्लूड होते हैं, अंदर के लगे होते हैं। जैसे कि एग्जांपल मोबाइल खरीद के लाते हैं तो रैम और रोम पहले से ही लगे होते हैं, उस तरीके से। External storage device, external storage device उन्हें कहते हैं जो एक्स्ट्रा लगाते हैं, जैसे कि DVD, pen drive, hard disk, और जैसे ही मोबाइल में मेमोरी कार्ड लगाते हैं अलग से, तो उन्हें कहते हैं स्टोरेज डिवाइस। अगला आता है हमारा सॉफ्टवेयर। हमने हार्डवेयर सारा समझ लिया कि हार्डवेयर में क्या क्या होते हैं, सारे 4 पार्ट्स कंप्लीट कर लिए। अब अगला आता है हमारा सॉफ्टवेयर डिवाइस। सॉफ्टवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर की मैंने डेफिनेशन दे रखी है, तो आप इसे पढ़ सकते हो। और सॉफ्टवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर होते हैं जो हमारी हार्डवेयर जो डिवाइस होते हैं उनको कनेक्ट करते हैं हमारे प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर जो होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, system software, application software. System software और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो इनके बारे में आगे जानते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर वह सॉफ्टवेयर होते हैं जो सिस्टम पे चलते हैं, जैसे कि विंडो ऑपरेटिंग मशीन। तो जितने भी जो विंडोज़ होती हैं वो सारी सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ विंडोज़ के फ़ोटो दिखाए हैं, ओल्ड भी दिखाए हैं, अपडेट भी दिखाए हैं। इस तरीके से आप पढ़ सकते हो और देख सकते हो। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो वो होते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की डेफिनेशन मैंने दे रखी है। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो होते हैं वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, जैसे कि एग्जांपल में मोबाइल के अंदर होते हैं, तो वो जो पहले से ही आते हैं वो सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं, और जो हम प्ले स्टोर से इंस्टॉल करते हैं वो होते हैं हमारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। computer के अंदर Photoshop, Microsoft Office, VLC Play, Adobe Reader, Chrome, internet, तो इस तरीके से ये होते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। फुल फॉर्म यहाँ पर मैंने कुछ दे रखी है, तो computer की फुल फॉर्म दे रखी है, CPU की full form, RAM, ROM, ALU, CU, MU, तो इनकी आप फुल फॉर्म नोट कर सकते हो। अगला मेमोरी यूनिट, मेमोरी यूनिट भी दे रखी है मैंने साथ में, यहाँ पर उसकी फुल फॉर्म भी दे रखी है, KB, MB, TB, GB क्या होता है वो सारा इसमें बता रखा है, देख लीजिए।
अगला दे रखा है जनरेशन। अगला टॉपिक हमारा था generation of computer. Generation of computer, first generation, second generation, third generation, fourth generation. तो फर्स्ट जनरेशन में कब से कब तक के कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ हुई है वो मैंने यहाँ से मेंशन कर रखा है। सेकंड जनरेशन में कब से कहाँ तक कंप्लीट हुई है, दूसरी जनरेशन मैंने दे रखी है। तो ऐसे ही पढ़ सकते हो आप। और साथ में मैंने कुछ इमेजेस भी दिए हैं जिसकी हेल्प से आप ये समझ सकते हो। Thank you for watching my video. Thank you. अगली वीडियो जो आएगी हमारे नोटपैड पे आएगी। इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप सारे कोर्सेज के पॉइंटेड मैं कराऊंगा, पूरा बेसिक कोर्स कराऊंगा आप लोगों को। तो वीडियो देखते रहना, सपोर्ट करते रहना। Thank you for watching.